दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन से अपने bank account में एनपीसीआई प्लस डीबीटी को लिंक कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि एनपीसी और डीबीटी को हमें क्यों अपने bank account में लिंक करना है। तो अगर आपको भी स्कॉलरशिप वगैरह का पैसा रिसीव हो रहा है या फिर आपको पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा रिसीव हो रहा है या फिर आप लोगों को किसी भी सरकारी योजना का पैसा आने को है, तो जब तक आपके bank account में एनपीसीआई प्लस डीबीटी लिंक नहीं होगा ये पैसा आपके bank account में ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर एनपीसीआई और डीबीटी के माध्यम से ये पैसा क्यों भेजा जाता है, तो पहले जो गवर्नमेंट थी वो आपके डायरेक्ट ही bank account में पैसों को ट्रांसफर करती थी, लेकिन दोस्तों होता क्या था, बहुत सा इसमें फ्रॉड हो जाता था, जो पूरा पैसा है वो आपके bank account में ट्रांसफर नहीं हो पाता था। इसलिए यहाँ पर डीबीटी के माध्यम से गवर्नमेंट ने जो भी सरकारी पैसा है वो भेजना शुरू कर दिया गया है। अब डीबीटी में जो भी आपका bank account link होगा उसी एक स्पेसिफिक bank account में आपका पैसा ट्रांसफर किया जाएगा और डीबीटी से सिर्फ एक ही bank account लिंक हो सकता है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिन लोगों के मल्टीपल्स अकाउंट होते हैं, तो सभी bank account डीबीटी में लिंक नहीं हो सकते हैं। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति पहले से ही किसी भी बैंक में अकाउंट है और वो चेंज करना चाहता है, किसी दूसरे बैंक में डीबीटी लिंक करना चाहता है, तो किस तरह से कर सकता है, उसका भी प्रोसेस मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो आप लोग एंड तक जरूर देखें, तभी आप लोगों को सभी कुछ इन्फॉर्मेशन समझ में आने वाली है।
सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर यह बता देता हूँ कि आपको चेक किस प्रकार से करना है कि आपके bank account में aadhaar npci link है या फिर नहीं है। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एनपीसीआई। इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है और जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर जो भी फर्स्ट नंबर पर आपको वेबसाइट दिखाई देगी, आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आप एनपीसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंज्यूमर। कंज्यूमर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको भारत आधार सीडिंग इनेबलर BASE इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है। और इसके बाद आपको चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। अगर आपको नहीं पता है कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तो इसके लिए आप लोगों को दोबारा से किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है UIDAI। इतना टाइप करने के बाद में जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने जो फर्स्ट नंबर पर लिंक दिखाई देगा, यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है। इसके बाद लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है। अब आप आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आधार सर्विसेज। आधार सर्विसेज वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
और इसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा वेरीफाई आधार, इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेक आधार वैलिडिटी, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर को एंटर करना है। इसके बाद इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर के लास्ट के थ्री डिजिट आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे और जिससे कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। और इसके बाद दोस्तों आपके इसी वाले मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी को फिल करने के बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका पूरा स्टेटस आ जाएगा कि आपके bank account में आधार NPCI link है या फिर नहीं है। यहाँ पर आपको आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट देखने को मिल जाएंगे। मैपिंग स्टेटस में अभी आप देख सकते हो एक्टिव दिखा रहा है। कब आपके bank account में आधार NPCI link हुआ था वो डेट आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके बाद कौन सी बैंक आपके आधार एनपीसीआई में लिंक है तो उस bank account का नाम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरह से आप लोगों को, अगर आपका यहाँ पर बैंक नेम में बैंक नहीं दिखा रहा या फिर यहाँ पर एक्टिव नहीं दिखाता है, आपके आधार एनपीसीआई में कोई भी bank account link नहीं है तो किस तरह से आप लोगों को लिंक करना है, या फिर आप लोगों को इस वाले bank account को चेंज करना है, इसकी जगह पर आप लोग कोई भी दूसरा bank account अपने आधार एनपीसीआई में लिंक करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है NPCI link to और इसके बाद आप लोग जिस भी बैंक में लिंक करना चाहते हैं उस बैंक का नाम यहाँ पर टाइप करना है। जैसे कि हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं Aadhaar NPCI link to Indian Overseas Bank और इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में यहाँ पर जो भी फर्स्ट नंबर पर लिंक दिखाई देगा तो यहीं पर अपडेट आधार वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है link Aadhaar number to bank account. इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले अपने अकाउंट नंबर को एंटर करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को दोबारा से अकाउंट नंबर एंटर करना है। यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर को एंटर करना है। इसके बाद दोबारा से आधार नंबर को एंटर कर देना है। अब आपको यहाँ पर आपके bank account में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है link my account to NPCI for DBT, तो लिंक करना चाहते हैं तो यस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद में अगर आप लोगों का पहले से ही किसी भी बैंक में एनपीसीआई या फिर डीबीटी लिंक है तो कौन सी बैंक में लिंक है उस बैंक से हटा करके आप लोग इस बैंक में लिंक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट नेम ऑफ बैंक। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जितनी भी बैंकें हैं सभी बैंकों की लिस्ट आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। तो आप लोगों को उसी बैंक को सिलेक्ट करना है जिसमें आप लोगों का पहले से ही एनपीसीआई और डीबीटी लिंक है। अगर आपका पहले से किसी भी बैंक में लिंक नहीं है तो आपको यहाँ पर किसी भी बैंक को सिलेक्ट नहीं करना है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स पर आप लोगों को टिक लगाना है। यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करना है और इसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है और आपके bank account में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी को फिलअप करके आप लोगों को सबमिट कर देना है और इसके बाद दोस्तों मात्र 24 घंटे के अंदर ही आपके इस वाले bank account में एनपीसीआई प्लस डीबीटी लिंक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप लोगों को पंजाब नेशनल बैंक में डीबीटी को लिंक करना है तो यहाँ पर आप लोगों को टाइप करना है NPCI link to PNB. इतना टाइप करने के बाद जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आपको जो भी वेबसाइट दिखाई देगी आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा click here for OTP based Aadhaar seeding. इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले अपने अकाउंट नंबर को एंटर कर देना है। अकाउंट नंबर को एंटर करने के बाद में एक कैप्चा कोड आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। आपको अगर शो नहीं होता तो रिफ्रेश कैप्चा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो यहाँ पर कैप्चा कोड आ जाएगा। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में ओटीपी वगैरह सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को फिल कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। टोटल थ्री स्टेप में आपका यहाँ से आधार एनपीसीआई लिंक हो जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर अगर आपका अकाउंट पेटीएम पेमेंट्स बैंक में है तो आप लोग पेटीएम पेमेंट्स बैंक में भी ऑनलाइन आधार एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों का account India post payment bank में है तो आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में भी ऑनलाइन ही आधार एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। तो इतनी बैंकें मैंने आप लोगों को बता दी हैं। अगर इन बैंक्स में आपका अकाउंट है तो ही आप लोग ऑनलाइन लिंक कर सकते हैं, लेकिन अगर इनके अलावा किसी दूसरी बैंक में आपका अकाउंट है तो आपको यहाँ पर टाइप करना है डीबीटी लिंक फॉर्म। जैसे ही इतना आप लोग टाइप करेंगे इसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर पर ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा आधार सीडिंग प्रोसेस पीडीएफ। तो इस पीडीएफ फाइल को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद में आप लोगों को इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है, क्योंकि जब भी आप लोग और किसी बैंक में जाएंगे तो वहां पर आप लोगों को कुछ इसी तरह के फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। आप चाहो तो इस वाले फॉर्म को खुद से भी फिल करके बैंक में ले जा सकते हैं या फिर आप लोगों को बैंक में भी ये वाला फॉर्म मिल जाता है और इस फॉर्म को अच्छी तरह से आप लोगों को फिल करना है। और दोस्तों ये जो फॉर्म है सभी बैंकों के लिए एक ही फॉर्म होता है और इसमें आप लोगों को जो भी डिटेल फिल करनी है वो आपको अपने बैंक के अकॉर्डिंग ही फिल करनी है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को अपनी बैंक या फिर ब्रांच का नाम फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने अकाउंट नंबर को फिल करना है, यहाँ पर अकाउंट होल्डर के नाम को फिल करना है। इसी तरह से यहाँ पर जो कुछ भी डिटेल मांगी जा रही है इसे आप लोगों को फिल कर देना है। और यहाँ पर जिसके भी अकाउंट में आप लोग आधार को लिंक करवा रहे हैं उसके सिग्नेचर या फिर अंगूठा के निशान को भी लगवाना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोगों को उसका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपको आधार कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी को भी देना पड़ेगा। जब तक आप आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी जमा नहीं करते हैं तब तक आपका बैंक में आधार NPCI link नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं जिन भी लोगों के bank account में पहले से ही आधार NPCI link है तो उन लोगों को किस तरह से कैंसिल करवाना है। तो सबसे पहले तो उन लोगों को उस बैंक में जा करके NPCI को कैंसिल करवाना है। इसके बाद ही आप लोगों को इस वाले फॉर्म को दूसरे किसी भी बैंक में जमा करना है। अब यहाँ पर कितने दिनों में आपका ये Aadhaar DBT plus NPCI link हो जाएगा, तो दोस्तों ये आपकी बैंक की सर्विस पर डिपेंड करता है। जिस तरह की आपकी बैंक की सर्विस होगी उसी तरह से ये लिंक हो जाएगा। किसी किसी बैंकों में फॉर्म जमा करने के मात्र 24 घंटे के अंदर ही लिंक हो जाता है, तो कुछ बैंक्स ऐसे भी हैं जिनमें 15-15 दिन और एक एक महीना हो जाता है, लेकिन उनका आधार और NPCI link नहीं हो पाता है। तो इस तरह से आप लोग अपने bank account में आधार NPCI को लिंक करवा सकते हो। मैंने यहाँ पर दोनों ही प्रोसेस बता दिए हैं और ये भी बता दिया कि कौन सी बैंक में ऑनलाइन और कौन सी बैंक में आप लोग ऑफलाइन लिंक कर सकते हैं।